हेलो दोस्तों, इसी वीडियो में हम पढ़ेंगे NARMADA River के बारे में विस्तार से कि NARMADA River का उद्भव कहाँ से हुआ है, कौन-कौन से ज़िलों से बहती है और कौन-कौन से वाटरफॉल्स बनाती है। इसके अलावा कौन-कौन सी परियोजनाएं इसमें चल रही, तो विस्तार से पढ़ेंगे। और एक बात और, जब हम कोई भी नदी पढ़ते हैं तो इन बिंदुओं को ध्यान में रखकर ही आपको तैयारी करना है कि जलप्रपात परियोजनाएँ और उनके कहाँ कहाँ से होकर गुजरती हैं, वो कौन कौन से शहरों से, उसका उद्भव कहाँ से हुआ है और कौन सी नदी या सागर में वो मिल जाती हैं और कौन कौन सी उसकी सहायक NADIYA हैं, ये भी सारे पॉइंट आपको देखने हैं। ठीक है, आप यदि कोई स्टेट एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपको उस स्टेट की नदी के बारे में पूर्ण जानकारी होनी बहुत ही आवश्यक है, संपूर्ण जानकारी आपको होनी चाहिए। ठीक है, और जो विश्व की महत्वपूर्ण NADIYA हैं उनके बारे में सामान्य जानकारी होनी चाहिए कि उनका उद्भव कहाँ से हुआ है, कहाँ पर बहती हैं और कहाँ पर जाके गिर जाती हैं। और ऐसे ही देश में कौन-कौन सी बड़ी NADIYA हैं उनके बारे में भी सामान्य जानकारी होना आवश्यक है। लेकिन हाँ, स्टेट की जो आप इस स्टेट का जो एग्ज़ाम दे रहे हैं उस स्टेट में जो महत्वपूर्ण नदी है उसके बारे में आपको विस्तार से पता होना चाहिए। तो देखते हैं कौन-कौन सी NADIYA हैं विश्व में। विश्व की नदियों के बारे में चर्चा कर लेते हैं एक बार कि विश्व में सबसे बड़ी नदी कौन सी है। तो विश्व की सबसे बड़ी नदी है नील नदी। लंबाई में जो है ये है छियासठ सौ पचास किलोमीटर और अफ्रीका में बहती है। दूसरी है AMAZON नदी और साउथ अमेरिका में ये बहती है, चौंसठ सौ किलोमीटर है और ये अटलांटिक ओशियन में गिर जाती है। तीसरी है यांगसी, चाइना की है, मिसिसिपी में सॉरी यानिशी जो रशिया की सबसे बड़ी नदी है। हांगहो नदी ये भी चाइना की दूसरी सबसे बड़ी नदी है, इसको येलो रिवर भी कहते हैं और ये चाइना में बहती है। ठीक है, और ये बोहाई सी में जाके गिर जाती है। मैप में देखते हैं एक बार। ठीक है, ये है विश्व का मानचित्र, आप इसको देख सकते हैं। पहले तो आप देख सकते हैं इसमें नॉर्थ अमेरिका यहाँ पर है, साउथ अमेरिका ये है, यूरोप ये है, एशिया महाद्वीप ये है, अफ्रीका महाद्वीप ये है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। और महासागर की बात करें तो प्रशांत महासागर ये है, अटलांटिक महासागर ये यहाँ पर ऊपर आर्कटिक महासागर और नीचे है दक्षिणी महासागर। इसके अलावा ये है हिंद महासागर और ये प्रशांत महासागर। ठीक है, ये है हमारा भारत। तो विश्व की सबसे बड़ी नदी बहती है अफ्रीका महाद्वीप में, नील नदी, इसका नाम है नील, और ये विक्टोरिया झील से निकलती है और पूरे जो सहारा ये मरुस्थल दिख रहे हैं आप, सहारा मरुस्थल, इसके पूर्व दिशा में बहती हुई जो है भूमध्य सागर में मिल जाती है यहाँ से यहाँ पर। ठीक है, दूसरी सबसे बड़ी नदी है AMAZON नदी, ये बहती है साउथ अमेरिका में, साउथ अमेरिका मतलब दक्षिणी अमेरिका में, और यहाँ पर जो है ये अटलांटिक महासागर में जाकर गिर जाती है। देखो AMAZON नदी जो है अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से सबसे बड़ी नदी है, मतलब इसमें पानी सबसे ज़्यादा है, लेकिन लंबाई की बात करें तो नील नदी सबसे लंबी है। ठीक है, तो लंबाई की दृष्टि से आप दूसरे नंबर पे AMAZON आएगी, लेकिन यदि अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से बात करें या उसके जो आयतन होगा नदी का उस दृष्टि से बात करें तो AMAZON नदी पहले नंबर पर है और ये एंडीज पर्वत से निकलती है और अटलांटिक ओशियन में गिर जाती है।
तीसरी सबसे बड़ी नदी है चाइना की नदी यांगसी नदी, ये देख सकते हैं आप यांगसी। और ये यांगसी नदी निकलती है सीकांग की पहाड़ियों से और पूर्वी चीन सागर में मिल जाती है, East China Sea, East China Sea में जाके मिल जाती है। और ये चीन की सबसे लंबी नदी है। चौथे नंबर में आती है नॉर्थ अमेरिका की मिसौरी नदी, मिसिसिपी मिसौरी नदी, जो कि अमेरिका में बहती है पूरी और फिर यहाँ से जो है मैक्सिको की खाड़ी में जो है गिर जाती है। ठीक है, अटास्का की झील से निकलती है और मैक्सिको की खाड़ी में गिर जाती है और ये नॉर्थ अमेरिका की सबसे बड़ी नदी है। फिर आती है यांगसी नदी, जो रसिया की सबसे बड़ी नदी है, यांगसी नदी, और ये कारा सी में गिर जाती है। ठीक है, इसके बाद हांगहो नदी, जिसको येलो रिवर भी बोलते हैं, और ये चाइना की दूसरी नंबर की सबसे बड़ी रिवर है। ठीक है, और ये बोहाई सी में गिर जाती है, बोहाई सी। तो ये थी विश्व की सबसे बड़ी नदियाँ। और इसके बाद हम देखेंगे कि भारत में कौन-कौन सी नदियाँ हैं। इंडिया की सबसे बड़ी नदी है GANGA, और फिर है गोदावरी, कृष्णा, यमुना और नर्मदा। ठीक है, GANGA नदी निकलती है उत्तराखंड में गंगोत्री ग्लेशियर से, ये आप देख सकते हैं यहाँ से निकलती है और फिर बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। ये है बंगाल की खाड़ी, ये है अरब सागर। इसके बाद आती है गोदावरी नदी, ये निकलती है महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र में एक स्थान है त्र्यंबकेश्वर, वहाँ से निकलती है और फिर बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। ठीक है, महाराष्ट्र से होते हुए ये छत्तीसगढ़, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश होते हुए फिर उड़ीसा में प्रवेश करती है, फिर बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तीसरे नंबर में आती है कृष्णा नदी। कृष्णा नदी भी जो है तीसरे नंबर की सबसे बड़ी नदी है और ये महाबलेश्वर से निकलती है। महाराष्ट्र में एक स्थान है महाबलेश्वर, वहाँ से निकलती है। महाराष्ट्र होते हुए कर्नाटक, तेलंगाना होते हुए आंध्र प्रदेश में जाती है और फिर वहाँ से बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो ये सारी नदियाँ जो है पश्चिम से पूर्व की ओर बह रही हैं। ठीक है, भारत की बहुत सारी नदियाँ जो है पश्चिम से पूर्व की ओर बहती हैं, जैसे कृष्णा हो गई, कावेरी हो गई, ये गोदावरी हो गई। इसके अलावा कुछ नदियाँ ही जो पूर्व से पश्चिम की ओर बहती हैं, जैसे नर्मदा हो गई, TAPTI हो गई, माही नदी हो गई और साबरमती। ये सारी नदियाँ पूर्व से पश्चिम की ओर बहती हैं। यमुना नदी की बात करें, यमुना नदी निकलती है उत्तराखंड के उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट से और यहाँ पर यमुनोत्री वहाँ से निकलती है और GANGA नदी में इलाहाबाद में जाके मिल जाती है। इसके बाद नर्मदा नदी, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे आगे। अब हम देखेंगे madhya pradesh में कौन सी महत्वपूर्ण नदियाँ हैं। ये है सबसे बड़ी नदी है नर्मदा, फिर चंबल, TAPTI, SON, बेतवा, तवा, शिप्रा, बैनगंगा, शिप्रा नदी बहती है उज्जैन में, केन, सिंध, काली सिंध, पार्वती। ठीक है, इसके अलावा 207 छोटी बड़ी नदियां हैं madhya pradesh में, लेकिन महत्वपूर्ण ये जो है ये है, ये सारी आपको पढ़ना है। तो ये सारी हम दूसरे वीडियो में कवर करेंगे। अभी हम पढ़ेंगे नर्मदा नदी। ठीक है, देख लेते हैं मैप में कौन कौन सी है। ये है नर्मदा नदी, पूर्व से पश्चिम की ओर जाती है। TAPTI भी पूर्व से पश्चिम की ओर जाती है और नर्मदा से थोड़ी दूर यदि जाएँ AMARKANTAK में तो AMARKANTAK से ही निकलती है SON नदी। ठीक है, और ये फिर GANGA नदी में मिल जाती है। और फिर काली सिंध, पार्वती, चंबल, शिप्रा, ये सारी नदियां हैं madhya pradesh में। और माही नदी जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। ठीक है, भारत में केवल कुछ नदियां ऐसी हैं जो पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है, जैसे नर्मदा हो गई, TAPTI हो गई, माही नदी, साबरमती, तो ये सारी नदियां हैं पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली।
तो चलिए अब पढ़ते हैं NARMADA River के बारे में। NARMADA River निकलती है AMARKANTAK की पहाड़ियों से, जो कि अनूपपुर जिला पड़ता है, और मैकाल की पहाड़ियों से निकलती है और फिर अरब सागर में खंबात की खाड़ी के पास गुजरात में गिर जाती है। और ये नदी madhya pradesh, महाराष्ट्र और गुजरात में बहती है, तीन राज्यों में बहती है। इस मैप से आप देख सकते हैं नर्मदा नदी की ये है अपवाह क्षेत्र, यहाँ पर बहती है। madhya pradesh के अंदर ये 1077 किलोमीटर बहती है और टोटल यदि लंबाई की बात करूँ तो 1312 किलोमीटर इसकी लंबाई है, 1312 किलोमीटर। और ये पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है। इसी तरह TAPTI नदी भी पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है। तो ये दोनों हैं। और सतपुड़ा विंध्य, ये है विंध्य की पहाड़ियाँ और ये हैं सतपुड़ा की पहाड़ियाँ। तो इस, इसमें जो बीच में रिफ्ट वैली है, दोनों पहाड़ियों के बीच में रिफ्ट वैली में बहती है नर्मदा नदी। एक बात और, नर्मदा और TAPTI केवल ऐसी नदियां हैं जो डेल्टा नहीं बनाती हैं, ये बनाती हैं एस्चुरी। अब एस्चुरी क्या होता है? जब नदियां समुद्र में गिरती हैं या सागर में मिलती हैं तो नदियां फैलती हैं, कुछ इस तरीके से फैलती हैं, ठीक है। लेकिन ये दोनों नदियां फैलती नहीं हैं, सीधे जाके समुद्र में गिर जाती हैं, तो इसको बोलते हैं एस्चुरी। यदि ये नदियां फैल जाएंगी तो इसको बोलेंगे हम डेल्टा। अब देखते हैं नर्मदा नदियों के उपनामों के बारे में, कौन-कौन से नामों से जाना जाता है। तो madhya pradesh की जीवन रेखा बोलते हैं, फिर गुजरात की जीवन रेखा, madhya pradesh की GANGA बोलते हैं, क्योंकि नर्मदा नदी जो है काफ़ी पवित्र है तो इसको madhya pradesh की GANGA भी कहते हैं। REWA बोलते हैं हम, ऋग्वेद में कई बार और हमारे संस्कृत ग्रंथों में इसका नाम REWA है। मैकल सुता बोलते हैं क्योंकि मैकाल की पहाड़ियों से निकली है। नामादोष नाम दिया था टॉलमी ने। और सोम उद्भवा, सोम उद्भवा मतलब सोम मतलब होता है चंद्रमा, तो चंद्रमा की पुत्री या चंद्रमा से जन्मी। अमरकंटकी, अमरकंटकी मतलब AMARKANTAK से निकली इसलिए अमरकंटकी। शंकरी, शंकर की पुत्री। तो ये सारे नाम हैं नर्मदा नदी के। नदी अपने रास्ते पर बहुत सारे वाटरफॉल बनाते हुए निकलती है। तो सबसे पहले बनाती है कपिल धारा, फिर दुग्ध धारा, मंधार, मंधार तो ये खरगोन में बनाती है, दर्दी और ये सहस्त्र धारा, ये सब खरगोन में है, और धुआंधार है जबलपुर में। देखते हैं इस मैप में। तो ये जब नर्मदा नदी का उद्भव होता है कहाँ से, अनूपपुर से, तो वहाँ से 8 किलोमीटर दूर बनाती है कपिल धारा और फिर उसके बाद बनाती है दुग्ध धारा। तो ये दोनों अनूपपुर ज़िले में है। कपिल धारा की ऊंचाई है 24 मीटर। और फिर आगे बढ़ती है नर्मदा नदी, फिर जबलपुर में बड़ा ही खूबसूरत धुआंधार बनाती है भेड़ाघाट में। भेड़ाघाट जगह है जबलपुर में और वहाँ पर बनाती है धुआंधार। धुआंधार की ऊंचाई है 15 मीटर। इसके बाद हंडिया से बड़वाह के मध्य दो बनाती है दर्दी और मंधार, ये दोनों हंडिया से बड़वाह के मध्य हैं। फिर एक और बनाती है सहस्त्रधारा, सहस्त्रधारा, सहस्त्रधारा की ऊंचाई कितनी है, 8 मीटर। इसके अलावा मैं बात करूं madhya pradesh के सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है, तो वो है बीहड़ नदी में है, REWA में, चचाई जलप्रपात। चचाई जलप्रपात madhya pradesh का सबसे ऊंचा जलप्रपात है जो कि बीहड़ नदी में बना है और REWA में है। अब देखते हैं नर्मदा नदी की कौन-कौन सी सहायक नदियां हैं, कितनी सहायक नदियां हैं। तो सबसे पहली बात तो 41 सहायक नदियां हैं नर्मदा नदी की, और 22 जो है लेफ्ट साइड से हैं और राइट साइड से हैं 19। लेफ्ट साइड मतलब बायां तट, बाएं तट से हैं, मतलब मान लो मैं इस साइड फेस करके खड़ा हूँ, और क्योंकि हम कैसे निकालते हैं कि कौन सा तट कौन सा है, तो जिस साइड नदी प्रवाहित हो रही है उस साइड हम फेस करके खड़े हो जाएंगे तो पता चल जाएगा। जैसे कि मैं इस साइड फेस करके खड़ा हो रहा हूँ क्योंकि नर्मदा नदी इस साइड प्रवाहित हो रही है पूर्व से पश्चिम की तरफ, तो ये हो जाएगा दायां तट और ये हो जाएगा बायां तट। तो दायां तट से 19 निकलती हैं और बाएं तट से निकलती हैं 22। उनमें से महत्वपूर्ण कुछ ये हैं तवा, बनास, बरना, शेर, शक्कर, मान और तिंडोली। इसके अलावा टोटल इकतालीस हैं, लेकिन महत्वपूर्ण जो है ये हैं, और सबसे महत्वपूर्ण जो है तवा है। अब देखते हैं कि नर्मदा नदी कौन-कौन से जिलों से होकर गुजरती है या कौन-कौन से जिलों को लाभान्वित करती है। तो ये वो ज़िले हैं अनूपपुर, मंडला, डिंडौरी, जबलपुर, नरसिंहपुर, होशंगाबाद, रायसेन, हरदा, खंडवा, खरगोन, धार, सीहोर, देवास, बड़वानी, अलीराजपुर। आइए मैप में देखते हैं एक बार, उससे आपको क्लियर हो जाएगा। ये अनूपपुर से निकलती है यहाँ से और फिर आगे बढ़ती है डिंडौरी, मंडला, जबलपुर होते हुए नरसिंहपुर, रायसेन, होशंगाबाद, देवास, हरदा, ये सब देख सकते हैं आप मैप में, इससे आपको आसानी हो जाएगी। और यहाँ से कर्क रेखा गुजरती है, तो कर्क रेखा के बिल्कुल जो है समांतर रूप से बहती है नर्मदा नदी, ठीक है। और इसके समांतर बहती है TAPTI नदी नीचे से यहाँ से। और ये है विंध्य की पहाड़ियाँ हैं, यहाँ पर विंध्य की पहाड़ियाँ, और यहाँ पर हैं सतपुड़ा की पहाड़ियाँ। तो टोटल पंद्रह ऐसे ज़िले हैं जिनसे नर्मदा नदी होकर गुजरती है। अब कुछ डैम देख लेते हैं कौन कौन से डैम बने हैं। नर्मदा घाटी परियोजना के अंतर्गत ये सारे डैम बने हैं, सरदार सरोवर डैम, इंदिरा गांधी सागर परियोजना, ओमकारेश्वर और महेश्वर, ठीक है। सरदार सरोवर है गुजरात में भरूच के पास, इंदिरा गांधी सागर ये खंडवा में है, और ओमकारेश्वर है ये भी खंडवा में है। खंडवा में एक जगह है मंधाता गांव, वहाँ पर है ये मंधाता गांव में। और फिर महेश्वर ये निर्माणाधीन है। और जब ये डैम बनते हैं तो कुछ पर्यावरण को नुकसान होता है या फिर कुछ सामाजिक दृष्टि से भी हानि होती है, लोगों के एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करना पड़ता है, इस कारण काफ़ी विरोध भी होता है। तो फिर इसलिए जो है, इसलिए पर्यावरणीय एवं सामाजिक कारणों से नर्मदा घाटी परियोजना का विरोध भी हुआ। तो फिर उसके बाद जो है नर्मदा बचाओ आंदोलन स्टार्ट किया गया। ये किया गया था मेघा पाटकर ने और इनका साथ दिया था अरुंधति रॉय और बाबा आमटे ने भी। तो ये तीन नाम याद रखने हैं आपको। नर्मदा बचाओ आंदोलन की शुरुआत की थी मेघा पाटकर ने। एक और डैम याद रखना है, बरगी डैम। बरगी डैम भी बना है नर्मदा नदी में। और नर्मदा नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत उनतीस बड़ी परियोजनाएं हैं और एक सौ पैंतीस मध्यम प्रकार की हैं और तीन हज़ार जो है छोटी परियोजना है। तो इतनी सारी परियोजना चल रही है नर्मदा नदी घाटी के अंतर्गत, उनतीस बड़ी, एक सौ पैंतीस मध्यम और तीन हज़ार छोटी। तो ये था नर्मदा नदी पर विस्तृत वीडियो। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहे। थैंक।